ये प्रेशर ब्रेक है जी, ऐसे खुल जाती है, और ये हैंड ब्रेक है दूसरी। जो bobcat कंपनी का है वो इससे थोड़ा हैवी है, ये हल्का है उससे, लेकिन बूम्स की हाइट इसकी भी उतनी है जितनी उसकी है। गाड़ी का जोर भी नहीं लगने देता और बाकड़ भी ऐसे भरता है, कमाल कर देता है। ओ my master air come come, गोडे गोडे वाटर बारिश छमा छम, फिदवी का पाँव फिसला आल दी गढ़म, इसलिए फिदवी can not come. और इसका मेन जैक जो है वो टेलीस्कोप सिस्टम है और नीचे चेन वगैरह लगी हुई है, आप देख रहे हैं दोनों चेन चल रही हैं और ऊपर जो है वो जैक भी लगा हुआ है। मैं बंदा आसी हूँ। अस्सलाम वालेकुम, welcome करते हैं नाज़रीन आपको Kuwaiti vlog channel में। मैं हूं अबू उमर और आप देख रहे हैं kuwaiti vlogs. नाज़रीन, आज कुवैत में काम करते हुए आपको तीन मशीनें दिखाएंगे। एक तो ये देखें नए मॉडल का जो है forklift है और दूसरी ये kato है, और आज आपको एक caterpillar कंपनी का जो है वो ट्रैक्टर आपको दिखाते हैं। पहले जो आपने देखे वो bobcat कंपनी के हैं और ये है जी caterpillar. ये इसके रैक हैं जी जो स्पेशल बनवाए हुए हैं, क्योंकि रोड पे इसको लेके जाना जो है वो ममनू है, इसकी स्पीड बहुत स्लो होती है, इस वजह से जी। ये गाड़ी से नीचे उतार रहे हैं जी हम। बहुत साफ़ सुथरा है ये भाई जो इसको चलाते हैं, ये इनका अपना है, लेकिन ये बहुत ही साफ़ सुथरा माशाल्लाह रखते हैं। जब भी ये थोड़ा गंदा मंदा होता है तो फ़ौरन साफ़ कर लेते हैं, ये इनकी खूबी है। अस्सलाम वालेकुम, थोड़ी सी जगह बना दें जनाब हमें।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है सर? जी जी, जरूर, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
यहाँ पे crane लगानी है और थोड़ी सी जगह बनवाएंगे हम ट्रैक्टर से। यहाँ पे पड़ा हुआ था जी थोड़ा सा कचरा, तो ये हम ट्रैक्टर की ये सहूलत भी होती है कि ये हमें crane के लिए जगह बना देता है। बस है थोड़ी चुक दो। बहुत प्यारी साउंड है इसकी, बहुत ही खूबसूरत।
caterpillar कंपनी का, मेड इन USA लिखा हुआ है इसके ऊपर। और दूसरा जो bobcat कंपनी का ट्रैक्टर होता है ये उससे ज़्यादा पावरफुल है, उससे ज़्यादा अच्छा है और काम भी ये कम निकालता है, वो ज़्यादा काम निकालता है। वो दूसरे forklift का भी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ, वो जिसके आगे बॉकेट लगाई हुई है रेत डालने वाली। मैं एक दफ़ा crane जो है वो लगा लूँ। ये प्रेशर ब्रेक है जी, ऐसे खुल जाती है, और ये हैंड ब्रेक है दूसरी, क्योंकि ये हैवी गाड़ी है तो हैंड ब्रेक के साथ इसको रोकना जो है वो सही नहीं है, क्योंकि इसका काफ़ी वज़न होता है और ये ख़ुद ही सड़क के आगे पीछे हो जाती है, इसलिए इसको प्रेशर ब्रेक दी गई है जी। मैं बंदा आसी हूँ, गुनाहगार हूँ मौला। ये forklift भी जो है आपको पहले मैंने इस कंपनी का नहीं दिखाया, bobcat कंपनी के आपने देखे हैं। ये डिक कंपनी है, ये देखें इसका नाम लिखा हुआ है। यहाँ पे हमारे जैक निकालने की जो है वो जगह के सामने रेत आ गई है, तो हमने इनसे कहा कि एक बाकड़ यहाँ से उठा देंगे तो हमारा जैक आराम से निकल जाएगा। ये बाकड़ जी अल्ट्रेशन करके बनाई गई है, ये इसकी ओरिजिनल नहीं है, ये जेन्युइन इसके साथ नहीं आती। जो bobcat कंपनी का है वो इससे थोड़ा हैवी है, ये हल्का है उससे, लेकिन बूम्स की हाइट इसकी भी उतनी है जितनी उसकी है। उसका व्लॉग मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया है, वो भी आप देख सकते हैं। ये एक दूसरे के साथ तावन करके ही काम चलता है जी। अगर crane वाले को थोड़ी मुश्किल बन जाए तो forklift वाले, ट्रैक्टर वाले उसके साथ तावन करते हैं, क्योंकि इकट्ठे ही हम रहते हैं, इकट्ठे ही काम वगैरह करते हैं।
ये एक ही घर पे काम करने के लिए आए हैं। crane जो है वो छत पे रेत डालेगी, इस साइड से जो रेत पड़ी है और उस साइड पे जो वो सामने देखें वो रेत जो पड़ी है वो इस forklift से डालेंगे जी। इसको इधर कुवैत में शौका बोलते हैं, क्योंकि शौका जो है वो हर उस कांटा नुमा चीज़ को बोलते हैं। जिस तरह कांटा होता है तो इसके आगे जो दो लगे होते हैं जो इसके ओरिजिनल हैं वो भी कांटा नुमा होते हैं, और कांटे की तरह ये ऐसे सुई की तरह जैसे कोई चीज़ आगे से नोक से उठा ली जाती है, इस वजह से इसको अरबी में शौका कहते हैं, क्योंकि शौका जो है वो अरबी में असल कांटे को बोलते हैं। तो ये भी कांटा नुमा होता है। इसके वो दांत से लगे होते हैं दो, वो किसी भी बंडल के नीचे डाल के उठा लेता है। अभी ये विंडो से आगे रमल डाल रहा है इन कमरों में, और इसकी ये सहूलत होती है कि ये जो है वो कमरों के अंदर जाके सामान उतार देता है, सीमेंट वगैरह, रेत वगैरह, टाइल वगैरह। ये इसके आगे दो जैक हैं सामने, ये जैक नीचे लगा के और फिर जो है वो बाकड़ जो है वो खिड़की के अंदर डालता है। बाहर तो ये वैसे ही लेता है, इस तरह बाहर के ये रिवर्स कर लेगा, और जब इसने विंडो के अंदर लेके जानी है तो ये अपने जैक लगा लेता है सामने से। और इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सेम दूसरे की तरह ही है। ये देखें, ये जैक लगा रहा है अपने नीचे, ये अगले टायर इसके ज़मीन से उठ जाते हैं जी। और अभी ये बूम बाहर निकाल के विंडो के अंदर डाल देगा जी। ये काम करने वालों को इसकी बहुत ज़्यादा सहूलत होती है, वरना जो है वो छत के ऊपर से सीढ़ियों के ज़रिए रेत वगैरह सीमेंट वगैरह नीचे लेके आना थोड़ा मुश्किल होता है, बल्कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आजकल जदीद टेक्नोलॉजी है, हर किस्म की मशीनरी दस्तयाब है जी। हर काम करने के लिए जो है मशीन तैयार कर ली गई है। अभी देखें ये कमरे के आगे बिल्कुल अगली दीवार तक लेके जा रहा है, और इसका मेन जैक जो है वो टेलीस्कोप सिस्टम है और नीचे चैन वगैरह लगी हुई है। आप देख रहे हैं दोनों चेन चल रही हैं और ऊपर जो है वो जैक भी लगा हुआ है। इस तरतीब से ये जो forklift है ये काम करता है जी। अभी मैं जाता हूँ जी अपने काम की तरफ। तो यहाँ पे नाज़रीन कल मेरे साथ एक छोटा सा आय अल्लाह हादसा भी पेश आया है।
कल यहाँ से मैं crane के ऊपर चढ़ने लगा था तो मेरा पाँव हो गया स्लिप और मैं गिर गया हूँ। और इसी मुनासबत से आपको एक नज़म भी सुनाता हूँ जी। वो एक लड़के ने अपने स्कूल में एप्लीकेशन लिखी, छुट्टी की दरख्वास्त लिखी उसने, तो उसने उसमें लिखा कि ओ my master air come come, गोडे गोडे वाटर बारिश छमा छम, फिदवी का पाँव फिसला आल दी गड़म, इसलिए फिदवी can not come. तो वो कल मेरे साथ भी गड़म वाला सिस्टम हो गया जी। पेन हो रही है काफ़ी, सीना जो है वो मेरा इस फर्श के साथ लगा है और साइड इस जैक के साथ लगी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बचत हो गई है। तो उसने तो लिख दिया कि इसलिए फिदवी can not come, लेकिन हमारी तो छुट्टी कोई नहीं है जी, हम तो आ गए हैं काम पे। तो परदेसी आदमी को यही होता है कि मेरी दिहाड़ी ना टूट जाए। आय अल्लाह, परदेस विरासत दुखियां दी, सुखी हरगिज़ देस न छोड़न, कुछ मजबूरियां तू परदेस गए, कुछ यार गवाचे लोड़न, ते घर खुशियां नाल छुड़ेंदे नाही, मजबूरियां सांझ तरोड़न, जड़े दुख तो टुर परदेस गए, ओ कद वतना नु मोड़न। परदेसी आदमी की ज़िंदगी तो वही होती है जो अपने अहले खाना में गुजार के आता है जी, बाकी तो बस काम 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 और ज़्यादा काम। अल्लाह अकबर। हमने भी अपना काम शुरू कर लिया जी, हमने भी ये रेत उठानी है। कुवैत में नाज़रीन जितने भी आदमी ये छोटा ट्रैक्टर चलाते हैं और रेत भरने के लिए मंगवाए जाते हैं, सबसे ज़्यादा जो मेरा फेवरेट आदमी है वो ये है। गाड़ी का ज़ोर भी नहीं लगने देता और बाकड़ भी ऐसे भरता है, कमाल कर देता है। ये देखें कहाँ तक उसने जो है ऊपर ढेरी लगा दिया है। ये कुवैत के अंदर मेरा बेस्ट ऑपरेटर है bobcat का। ये बट साहब हैं जी, हमारे भाई हैं, बहुत ज़बरदस्त ऑपरेटर हैं bobcat के।
शुक्रिया जी, शुक्रिया।
तो उम्मीद करता हूँ कि आज का हमारा ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आएगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगली वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।